स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी जो है हम आपको बहुत सारी ढेर सारी वैकेंसीज बताने वाले हैं, जहां पे ऑल ओवर इंडिया के फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक तरह से ब्रीफ वीडियो होगा, क्योंकि दोस्तों हमने ऑलरेडी इसके रिगार्डिंग बहुत डिटेल में इंफॉर्मेशन बता रखा है। लेकिन दोस्तों जैसा कि हम एक ब्रीफ वीडियो आप लोगों को देते हैं, जहां पे हम बहुत कम समय में आपको बहुत सारी वैकेंसी जो है ये कंप्लीट करते हैं, उसके बारे में बताते हैं। तो बने रहिए अगर हमारे साथ, अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कीजिए। सो दोस्तों सबसे पहले हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे उस वैकेंसी का नाम है दोस्तों IOCL। जी हाँ, IOCL में जो है वैकेंसी आ रखी है। यहाँ पे इंडियन IOCL का फुल फॉर्म अगर पूछा जाए तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। यहाँ पे दोस्तों 47 टेक्निकल अटेंडेंट और इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए वैकेंसी आ रखी है, जिसकी जो लास्ट डेट रखी गई है दोस्तों 15 जनवरी 2021 रखी गई है। तो यहाँ पे क्या क्राइटेरिया रखा गया अगर इसके बारे में देखा जाए तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पहले नंबर ऑफ पोस्ट देख लेते हैं। यहाँ पे इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए 27 पोस्ट, टेक्निकल अटेंडेंट के लिए 20 पोस्ट। देन दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी का पैकेज है वो पच्चीस हज़ार से लेके एक लाख पचास हज़ार पाँच हज़ार तक जो है यहाँ पे स्केल पे रखा गया है। और यहाँ पे टोटल 47 वैकेंसीज़ हैं। अगर जनरल्स की बात की जाए तो यहाँ पे 31 सीट है, एससी के लिए 7, एसटी के लिए 4, ओबीसी के लिए 4, ईडब्ल्यूएस के लिए 1। देन दोस्तों यहाँ पे जो ब्रांच eligible है, यहाँ पे डिप्लोमा के कैंडिडेट 26 साल वाले कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। Chemical engineering, mechanical engineering, automobile engineering, electrical engineering, electrical electronic, electrical communications. Then दोस्तों electronic and telecommunication, electronic and radio communication, instrumentation control, instrumentation process control and electronic engineering के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों टेक्निकल अटेंडेंट के लिए जो ट्रेड eligible है, जो आईटीआई वाले कैंडिडेट eligible है, उनकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो है electrician, fitter, instrument mechanics, machinist, turner, wireman, draftsman, mechanics, then information technology, mechanics diesel जो है यहाँ पे, और जो एयर कंडीशनिंग रेफ्रिजरेटर वाले हैं यहाँ पे eligible हैं। एज लिमिट जो है अठारह से लेकर छब्बीस साल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर दोस्तों यहाँ पे रिटन टेस्ट होगा, इसके बाद जो है स्किल टेस्ट होगा। तो यहाँ पे दोस्तों निगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है। इसका जो एग्जामिनेशन डेट है वो अगर बात किया जाए तो 14 फरवरी 2021 में जो है कंडक्ट करने की बात चल रही है। और यहाँ पे दोस्तों जो इंजीनियरिंग असिस्टेंट है अगर उसका पेपर के बारे में बात किया जाए तो 100 क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। 100 क्वेश्चन में से जो 75 क्वेश्चन हैं वो उनके डिसिप्लिन से पूछे जाएंगे और 25 जो क्वेश्चंस रहेंगे general aptitude, reasoning, general English और न्यूमेरिकल एबिलिटी और जनरल नॉलेज से क्वेश्चंस यहाँ पे बनेंगे। सेम कंडीशन यहाँ पे रखा गया है टेक्निकल अटेंडेंट पोस्ट के लिए, उनके लिए भी 100 क्वेश्चंस पूछा जाएगा। आईटीआई से जो है उनसे 75 क्वेश्चंस और रिमेनिंग 25 क्वेश्चन जो है आपका नॉन टेक्निकल पूछा जाएगा। एक बार फिर से इसकी लास्ट डेट बता देता हूँ। इसकी जो लास्ट डेट है दोस्तों पंद्रह जनवरी 2021 है और इसका जो एडमिट कार्ड है दोस्तों उनतीस जनवरी को आ जाएगा और चौदह फरवरी 2021 को जो है इसका एग्जाम कंडक्ट कराने की बात चल रही है। कैसे अप्लाई करना है तो आपको जो है क्विक टेक दी डॉट कॉम पर जाना है, वहाँ पे आपको ढेर सारी वैकेंसी मिलेगी, तो वहाँ जाके आप नोटिफिकेशन और अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन देखेंगे और फॉर्म को इजीली। नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है आईटीआई के, डिप्लोमा के, बीटेक के और बीकॉम के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर बीटेक की बात करें तो जो मैनेजमेंट ट्रेनिंग है उसमें सिर्फ बीटेक के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। जो अटेंडेंट वाली पोस्ट है जिसमें आईटीआई मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है उसमें जो है डिप्लोमा के कैंडिडेट भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, बीटेक वाले भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, आईटीआई वाले भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो अटेंडेंट पोस्ट है उसके लिए जो है ग्यारह सीट मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल की बारह सीट, इंस्ट्रूमेंटेशन में आठ सीट यहाँ पे रखी गई है। पे स्केल जो इक्कीस हज़ार से बावन सौ का रखा गया है। देन दोस्तों जो आईटीआई वाले कैंडिडेट हैं उसमें fitter, diesel mechanics, maintenance, heavy vehicles, electrician, electronic mechanics, instrumentation mechanics के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देन बी कॉम कैडेट की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पे अकाउंटेंट के तेरह वैकेंसी है और ये भी जो है बी कॉम रिक्वायरमेंट है। मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए दोस्तों अगर बात की जाए कौन कौन सी ब्रांच eligible है तो यहाँ पे chemical, mechanical, electrical, instrumentation, civil, chemical lab और फायर सेफ्टी कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी जो आप सामने देख रहे हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दोस्तों मैंने आपको बता दिया। मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए जो है बीटेक रिक्वायरमेंट है, सत्ताईस साल जो है एज लिमिट रखी गई है। और अगर आपने बीकॉम कर रखा है तो आप जो है अकाउंटेंट असिस्टेंट के लिए फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अठारह से तीस साल जो है एज लिमिट रखी गई है। और जो अटेंडेंट ग्रेड के लिए है उसमें जो है क्वालिफिकेशन जो रिक्वायरमेंट है आईटीआई रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे जो है एज लिमिट मैंने आपको बता दिया तीस साल रिक्वायरमेंट है। इसका जो एग्जामिनेशन सेंटर होगा जम्मू कश्मीर, भोपाल, चंडीगढ़, दिल्ली एनसीआर, अहमदाबाद, बेंगलोर, भुवनेश्वर, चेन्नई, जयपुर, गुवाहाटी, मुंबई, हैदराबाद, लखनऊ, रायपुर, रांची, कोची, विजयवाड़ा में जो है इसका एग्जामिनेशन होगा। 150 क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। 50 क्वेश्चन दोस्तों आपके नॉन टेक्निकल रहेंगे और 100 क्वेश्चन जो आपके डिस्प्लिन यहाँ पे पूछे जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जो है दो सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है आईटीआई, डिप्लोमा और बीकॉम के लिए, और सात सौ लिया जा रहा है मैनेजमेंट ट्रेनिंग वाले कैंडिडेट के लिए। तो इसके रिगार्डिंग डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल में वीडियो मिल जाएगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। इसकी जो लास्ट डेट है दोस्तों इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। इससे पहले जो है आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब दोस्तों अगली जो वैकेंसी है इंडियन कोस्ट गार्ड में है। इंडियन कोस्ट गार्ड में दोस्तों यहाँ पे बहुत अच्छी वैकेंसी है, 358 जो है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है। यहाँ पे दोस्तों अगर बात की जाए तो जनरल ड्यूटी और डोमेस्टिक ब्रांच और यांत्रिक यानी कि इंजीनियर्स, जूनियर इंजीनियर के लिए जो है वैकेंसियाँ रखी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जनरल ड्यूटी में छः सौ साठ से दो सौ साठ और डोमेस्टिक ब्रांच में पचास, यांत्रिक में फिफ्टी, फोर्टी एट वैकेंसीज है। तो यहाँ पे बारहवीं पास के, टेंथ पास के और जो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं वो फॉर्म के लिए eligible है। यहाँ पे दोस्तों परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं रखा गया है, तो अठारह से लेकर बाईस साल के कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए eligible हैं। देन दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर होगा, चार स्टेज है। पहला स्टेज रिटन टेस्ट, दूसरा स्टेज जो है आपके कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जामिनेशन, तीसरा जो है दोस्तों यहाँ पे आपका जो बोला जाए तो यहाँ पे जो मेरिट लिस्ट है मेडिकल होता है वो, और चौथा जो है आपका डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे लिया जाएगा। दो सौ पचास रुपये का फॉर्म यहाँ पे रखा गया है और यहाँ पे दोस्तों चौंतीस हज़ार से ज़्यादा सैलरी मिलने वाली है। और ये फॉर्म जो है इसकी जो लास्ट डेट है उन्नीस जनवरी 2021 रखी गई है। तो अगर आपने नहीं फिलअप किया तो ज़रूर फिलअप कर लीजिए। दोस्तों अगली जो वैकेंसी है हमारे पास भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड में है। यहाँ पे दोस्तों ट्रेनिंग और प्रोजेक्ट इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए जो है वैकेंसी निकल रखी है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है आपको एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है, जैसे कि B B tech aerospace engineering और एम टेक के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अट्ठाईस साल जो एज लिमिट है। यहाँ पे दोस्तों जैसा कि मैंने बताया जो ट्रेनिंग इंजीनियर उनको एक साल का मिनिमम एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है, जो प्रोजेक्ट इंजीनियर उनको दो साल का एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है। दो सौ रुपये और पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फॉर्म रखा गया है यहाँ पे दोस्तों। और छः जनवरी 2021 जो इसकी लास्ट डेट है, अगर आपके पास ये सारी क्राइटेरिया है तो आप जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देन दोस्तों बात करते हैं भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में आई हुई वैकेंसी के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों डिप्लोमा, बीएससी और आईटीआई और ट्वेल्थ के जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। थर्टी फर्स्ट जनवरी 2021 जो इसकी लास्ट डेट है। तो हालांकि हमने इसकी रिगार्डिंग पहले भी बात कर रखा है, लेकिन दोस्तों ये ब्रीफ वीडियो होने के कारण मैं आपको यहाँ पे फिर से बता दूँ, यहाँ पे mechanical, electrical, chemical, civil, electronic, instrumentation, chemistry can जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। प्लांट ऑपरेटर में जो है ट्वेल्थ रिक्वायरमेंट है, AC mechanics, fitter, welder, electrician, electronic mechanics, machinist, welder, machinist, grinder, laboratory assistant, technician के लिए जो यहाँ पे वैकेंसीज आ रखी है। तो यहाँ पे I T I, twelfth, B S C के कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए eligible है। यहाँ पे डिप्लोमा रिक्वायरमेंट है और बीएससी रिक्वायरमेंट है, ट्वेल्थ आईटीआई रिक्वायरमेंट है, अठारह से लेकर चौबीस साल के कैंडिडेट फॉर्म के लिए eligible है। देन दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे दो स्टेज होगा, stage one, stage two. Stage one में जो कैट वन वाले कैंडिडेट हैं उसमें जो है चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके बाद जो है यहाँ पे इंटरव्यू कंडक्ट होगा। बाकी जो कैट टू है उसमें स्टेज वन, स्टेज टू होगा। स्टेज वन जो है प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा, स्टेज टू जो है एडवांस टेस्ट होगा, स्टेज थ्री जो है स्किल टेस्ट होगा। तो इन सबके रिगार्डिंग हमारे चैनल वीडियोस अपलोड है, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी एक सौ पचास रुपये कैट वन के लिए, कैट टू के लिए सौ रुपये का रखा गया है। बाकी एस एस टी के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। एक बार फिर बता दूं इसकी जो लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर सॉरी इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। इससे पहले अगर आपने फॉर्म को नहीं फिलअप किया तो फॉर्म को फिलअप कर लीजिए। कहाँ से अप्लाई करना है दोस्तों, तो आपको जो है ये वेबसाइट पे जाना है, quick tech D dot com. ये वेबसाइट पे दोस्तों आपको बहुत सारी वैकेंसीज मिल जाएंगी। अगर आपने नहीं देखा है, नहीं कभी खोला है तो आप जाइए सर्च कीजिए, आपको जो है यहाँ पे ढेर सारी टेक्निकल नॉन टेक बहुत सारी वैकेंसीज मिलती हैं। तो आप जो है इस वेबसाइट पर जाइए, आपको जो है बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो मिलते हैं दोस्तों फिर नए वीडियो के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.
और हमारे चैनल में और भी बहुत सारे वीडियोज़ अपलोड हैं जहाँ पे फ्रेशर्स के ऑल ओवर इंडिया के जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आप जो है उन वीडियो को ज़रूर देखिए। और हम एग्जामिनेशन पैटर्न भी बताते हैं दोस्तों। तो ये सारे वीडियो जो आपको हेल्पफुल बहुत रहेंगे। तो इन सब वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.